Hello everyone, as true with Em Singh में मैं Em Singh आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए आपके बहुत जादा लोग डिमांड करे थे कि मैं हमारे रिष्टे का past, present and future इस पर reading बना देजे तो आज मैं आपके लिए आपके requested topic पर reading लेकर आई हूँ आपके रिष्टे का past, present and future तो इस से हम देखेंगे past देख लीजे इस deck से हम देखेंगे आपके रिष्टे का past इस deck से हम देखेंगे आपके रिष्टे में present situation और इस deck से हम देखेंगे आपके रिष्टे का immediate future ठीक है immediate future इसलिए है क्योंकि ये reading मैं अक्सर आपके लिए लेकर आऊंगी तो immediate future में आप पगड़ सकते हैं within 15 days की energy या within 7 days की energy होगी तो सबसे पहले हम देखते हैं आपके रिष्टे का recent past क्या रहा है past में क्या चीजें हुई है please guide करे angels मेरे जो भी viewers ये reading देख रहे हैं please guide करें उनके रिष्टे का immediate past क्या रहा है recent past क्या हुआ है past में bottom of the deck है exhaustion तो पहले हम past देखेंगे फिर present देखेंगे फिर future देखेंगे ठीक है तो past में जो energy निकल कर आई है उसके according में आपको बता दूँ कि recent past में आप में से कई लोग ऐसे हैं जो बहुत समय से hope में थे hope में थे कि आप जिस person से प्यार करती हैं या करते हैं वो भी आप से बहुत प्यार करते हैं आपको ये पूरा विश्वास था जो विश्वास आपका डगमगा गया थोड़ा जब उन्होंने आपको trigger किया trigger कैसे किया वो भी यहाँ पर निकल कर आया है कुछ लोगों के person ने शादी के नाम पर back out कर लिया जब आपने उनसे बोला completion के लिए harmony के लिए कि हमारी रिष्टे का future क्या है क्या हमारी शादी होगी क्या हमारी family से बात करेंगे या क्या अपनी family से मिलवाएंगे तो ये बंदा या ये बंदी थोड़ा पीछे हटने लगी डर गई पीछे हटने लगी या सब प्यार मौबत चूम अंतर हो गया और ये भागने लगे कुछ लोगों के साथ recent past में ये चीजे हुई है कि आपने इनके bad behavior को बहुत जादा adjust किया है हो सकता है इन्होंने आपको गालिया दी हो हो सकता है इन्होंने आपके रहते हुए किसी और से आपको मतलब चीट किया हो किसी और के बारे में आपको पता चला हो कि इनका फलाना लड़की के साथ या फलाने लड़के के साथ कुछ ने कुछ चल रहा है बातचीत चल रही है या दोस्त के नाम पर ये आपको धोका दे रहे हैं कि हो मेरी दोस्त है या मेरा दोस्त है बट एक्चुलिटी कुछ और थी या आपने इनकी कोई गड़बड हैबिट पकड़ ली है कि इनोंने चीट किया है या drinking habit है या किसी तरह का नशा करते हैं या करती है या बहुत ज़्यादा abusive है तो कुछ न कुछ आपने इनके बारे में जाना है और जानने के बाद भी आपने compromise किया है चीजों के साथ कि चलो ठीक है मैं एक बार माफ कर देती हूँ एक गलती चलो ठीक है मैंने माफ कर दिया फिर दोबारा से इनोंने वही गलती करी फिर आप किसी तरह adjust किये क्यों adjust किये क्यों compromise किये क्योंकि आपको लगा कि नई मैं प्यार करती हूँ तो ठीक है वापस से आपने माफ किया बट इनको माफ करते करते आप परिशान हो गए और किसी न किसी टॉपिक पर आप दोनों का बहुत भेंकर रोप से जगड़ा हुआ है जिसके बाद से आप दोनों या तो नो कॉंटेक्ट में हैं या एक साथ अगर अनब्लॉक भी हैं तो पहले की तरह चीज़ें फ्रेश नहीं है रोमैंस फ्रेश नहीं है बाचीत पहले की तरह नहीं है चीज़ों में बड़ा चेंज आया है कुछ लोगों का पास्ट में बहुत तगड़ा ट्रिगर मिला है और trigger के बाद हो सकता है past में आपको कुछ न कुछ ऐसा feel हुआ हो कि suddenly आपके साथ कुछ चीजें जैसे होता है कि आपको बहुत जादा tarot readings दिखने लगना, अचानक से बहुत जादा angel numbers दिखने लगना, या अपने उपर focus करना, meditation करना, बिल्कुल से detach हो जाना, भीड़ भार से, आपने आप में ही खुशियां ढूनना शुरू किया है, अपने आपको grow करना शुरू किया है, अपने आप पर focus करना शुरू किया है, लेकिन आपको धोखा या trigger या कुछ न कुछ आपको ऐसा effect जरूर किया है आपके person ने, जिसके बाद से ये चीज़ें आपके साथ हुई ह कुछ लोगों के life में, recent past में ये भी हुआ है कि recent past में आपका union हुआ है, बहुत समय के बाद, आपके person आपके life में वापस आए हैं, लेकिन आने के बाद आपने ये notice किया कि उनका behavior पहले की तरह नहीं है, पहले की तरह emotions, feelings, love, जो एक दूसरे के लिए भावनाएं होती हैं, वो चीज़ें आपको वो feel नहीं आ रहा जो आपको पहले आता था, तो कुछ लोगों के साथ recent past में ये चीज़ें हुई हैं, present condition देखते हैं क्या चल रही है, ये जो situation मैंने बताई है, अगर आप married couple हैं और आप अपने husband या wife के लिए देख रहे हैं, तो भी ये चीज़ें resonate क प्लीज गाइड करें एंजल्स, मेरे viewers जो भी ये reading देख रहे हैं, उनकी लव लाइफ में present situation क्या है, डेक उल्टा पकड़ा हुआ है मैंने, present situation bottom of the deck है, high priestess, so यहाँ पर जो energy है present situation में, overall energy देखे, collective high priestess के, मतलब present situation में, telepathically बहुत ज्यादा लोग connected है, मतलब intuitive messages आप ले रहे हैं, आप अपने six sense से उनकी energy pick करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब जादा तर लोग no contact में हैं, यहाँ पर है balance की energy, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने mind को present situation में, अपने career, अपने self love में, balance में, अपने आपको balance करना, अपने आपको heal करना, अपने आप का जा रहा है, आप बहुत समय से wait भी कर रहे हैं, काफी लोग ऐसे हैं जो waiting पे हैं, जिनको पता है कि चीज़ें ठीक होंगी, but it will take time, तो आप सबर के साथ, patience के साथ wait कर रहे हैं, किसका wait कर रहे हैं, communication का, हो सकता आप लोगों की बातचीत भी न हुई हो काफी time से, और आप wait कर रहे हैं, कि आपके person आपके लिए stand लें, आपके person आपको clarity दें, आपके person आप से at least communicate करें, कि वो क्या चाहती हैं, या वो क्या चाहते हैं, ये भी नजर आ रहा है कि आप में से कई सारे लोग ऐसे हैं, जो अपने person से इतना सब होने के बावजूद बहुत जादा attached हैं, ब आप उनके लिए बने हो, और आप दोनों एक दूसरे को बहुत जादा support कर सकते हो, future life में, मतलब आप दोनों की जो compatibility level है, वो इतनी strong है, क्योंकि आप बहुत mature हो, आप बहुत सोच समझ कर decision लेते हो, भले वो थोड़ा ही mature हो, बढ़ आप बहुत mature हो, और आपको confidence है कि अगर आप उनके life में जाओगे, तो आप उनको समाल सकते हो, आपके अंदर वो capability है कि आप उनके जैसे person को handle कर सकते हो, उनका अच्छा बुरा उनको बता सकते हो, तो ये चीज़ें आपके मन में हैं, आप उनके बारे में बहुत जादा सोच रहे हैं, बहुत जादा positive हैं, आपने अपने focus को अपने उपर divert किया है, present situation में, अगर आप contact में हैं, तो भी आप energy को balance करके चल रहे हैं, बहुत जादा energy नहीं send कर रहे हैं, और अगर आप no contact में हैं, तो आप miss बहुत जादा करते हैं, आप उनसे expect कर रहे हैं communication, लेकिन आप अपने mind को stable किये हैं, through meditation, या through अपने आपको busy रखे, या through self love, आपने अपने आपको काफी balance किया हुआ है, यह जो पहली वाली energy थी ना, यह exhaustion वाली, इससे आप बाहर आ गए हैं, ठीक है, अब आप exhausted नहीं हैं, आपको पता है कि चीजों को कैसे handle करना है, immediate future क्या है आपके रिष्टे का, सबसे important, immediate future, transformation, 4-4 की vibration है, with emotional loss, we have harmony, recognition and reward, bottom of the deck है, ace of wands, so guys, immediate future में, यह reading जभी भी आप देखेंगे, timeless reading है, उसके बाद within 4 days, या within 4 weeks, यह चीज़ें आपसे resonate कर सकती हैं, most probably 4 days के अंदर, ठीक है, 4 days के अंदर यह चीज़ें आपसे resonate कर सकती हैं, आपकी love life में, कुछ major change नजर आ रहा है, यह जो change है, यह आप दोनों के behavior में होगा, आप दोनों के situation में होगा, कुछ चीज़ें यहाँ पर drastically change होंगी, आपके person अगर आपकी value नहीं समझ रहे हैं, आप को लेकर कोई action नहीं ले रहे हैं, तो आने वाले समय में, यह आपको लेकर बहुत ज़्यादा positive होंगे, इनका feminine side आपको देखने मिलेगा, इनके अंदर यह change आएगा, कि यह emotional होंगे आपको लेकर, दिल से सोचेंगे, अभी जो दिमाग से सोचते हैं, यह दिल से सोचेंगे अपने emotions, अपनी feelings को express करेंगे, किस से, आप से, harmony की energy है, बहुत सारे लोगों का union नजर आ रहा है, यह भी नजर आ रहा है कि अगर आपके person किसी तरह की third party situation में थे, किसी भी तरह का इनको डर था, fear था, लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेंगा, society क्या कहेंगी, family क्या कहेंग we have double one की energy, तो बहुत सारे लोगों का union यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर कुछ angel numbers भी है, angel number one one की vibration है, seven one one, five one one, six one one, three one one, three one one, three one three, five one three, यहाँ पर one four four की vibration है, जो कि massive union का indication करता है, 1144 की energy है, ठीक है, बहुत सारे लोगों को यह भी हो सकता है, कि आपको कुछ reunion के ठीक पहले आपको कुछ synchronicities हो, आपको hardship बहुत जादा नजर आए, या आपको कोई ऐसे dream आए, जैसे बहुत सारे लोग मीठाई का dream देख सकते हैं, चावल से related dream देख सकते हैं, या अपने person के साथ बहुत जादा dream देख सकते हैं, तो इस तरह के dreams आपको नजर आ सकते ह reading अगर आपसे resonate हुई हो और आपको guidance मिली हो, comment section में जरूर बताएगा, पसंद आई हो, जरूर लाइक कीजेगा, thank you so much guys, take care of yourself, bye bye